Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिटकॉइन के बारे में, लूना के बारे में और मार्केट से आने वाली कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। And to be honest market से कोई बड़ी या ब्रेकिंग अपडेट नहीं आई है, लेकिन फिर भी हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा और एक टिप भी आपके साथ शेयर करूंगा। एंड I hope वो टिप आपको पसंद आए और जब आप अपना ट्रेड ले रहे हो तब वो आपकी हेल्प करे एक अच्छा ट्रेड लेने के लिए। तो सीधा वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और टेलीग्राम को अब तक ज्वाइन नहीं किया तो भैया मस्ट इसको ज्वाइन कर लेना, बिकॉज मार्केट से आने वाली हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट सबसे पहले आपको मैं टेलीग्राम पर ही शेयर कर देता हूं सुपर फास्ट तरीके से। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थोड़ा बिटकॉइन के बारे में पहले बात कर लेते हैं। यहां पर आप देख सकते हो कि बिटकॉइन जो है, मैं इस ट्रेंड लाइन को हटाता हूं और यहां हम देख सकते हैं कि बिटकॉइन पिछले पांच से आठ दिनों से एक साइडवेज कंडीशन में मूवमेंट कर रहा है। यहां पर आप देख सकते हो लगभग नौ मई से ही अब तक ये एक साइडवेज मूवमेंट करता हुआ हमें दिख रहा है। लगभग अट्ठाईस हजार से लेकर और इकतीस हजार पांच सौ के लेवल के बीच में ही बिटकॉइन हमें मंडराता हुआ देखने को मिल रहा है। और जो प्रो ट्रेडर्स है या फिर जो crypto में थोड़ा ज्यादा एक्टिव है उनको ये पता होगा कि जब भी कोई कॉइन साइडवेज कंडीशन में मूवमेंट करता है तब एक तगड़ा वहां पर तूफान हमें देखने को मिलता है, या तो एक बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है या फिर एक बड़ा ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलता है। तो इस समय जो बिटकॉइन है हमें एक साइडवेज मूवमेंट करता हुआ दिख रहा है। साथ ही यहां पर एक और चीज आपको देखने को मिलेगी कि एक हमें सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी होता हुआ दिख रहा है। यहां पर आप देख सकते हो कि क्लियरली हमें सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है और सिमेट्रिकल ट्रायंगल में बोथ साइड मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, लाइक ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन। तो वही चीज जैसे मैंने आपको साइडवेज मूवमेंट के अकॉर्डिंग बताई कि इस समय मार्केट को प्रिडिक्ट करवाना काफी मुश्किल है कि भैया मूवमेंट जो है ऊपर की साइड होगा या फिर नीचे की साइड। लेकिन हाँ, अब मैं आपके साथ जो ट्रिक शेयर करने वाला हूं वो आपकी हेल्प करेगा ये समझाने के लिए। देखो, इनफ्लो के डेटा के बारे में तो आप ध्यान रखा ही करो कि भैया कितना इनफ्लो आ रहा है, किस तरीके का इनफ्लो आ रहा है, जिससे कि आपको पता लग सके कि भैया कितना मार्केट और यहां से नीचे जा सकता है। साथ ही एक और चीज आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, that is funding rate. Funding rate basically क्या होती है? अब Funding rate को मैं ज्यादा इतना डिटेल में नहीं समझाऊंगा, आप जो मेन पॉइंट है ना वो समझ लो। आपको जाना है coin glass डॉट कॉम की वेबसाइट पर, यहां पर आपको Funding rate देखने को मिलेगी डिफरेंट डिफरेंट एक्सचेंजों पे। जब भी ये Funding rate नेगेटिव होती है इसका मतलब ये होता है कि ज्यादातर लोगों ने शॉर्ट पोजीशन ओपन करके रखी है, वो चाहे बाइनेंस एक्सचेंज पे हो या फिर और किसी भी एक्सचेंज पे हो। यहां पर आपको लगभग लगभग जो बड़े एक्सचेंजेस है उन सभी का डेटा देखने को मिल जाएगा। जैसे बाइनेंस पे भी ज्यादातर लोगों ने, अ, शॉर्ट पोजीशन ओपन करके रखी है और इसी तरीके से ज्यादातर एक्सचेंजों पे आप देख सकते हो कि हमें शॉर्ट पोजीशन ओपन देखने को मिल रही है। तो इसका मतलब क्या है कि यहां से मे बी बिटकॉइन के थोड़े नीचे जाने के चांसेस बन रहे हैं। और यह भी ध्यान रखना कि जब ये Funding rate माइनस में चलती है तब एक अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी हमारे सामने होती है, और ये जब Funding rate पॉजिटिव होती है, यानी कि ये जिस तरीके से व्हाइट आपको देखने को मिल रही है, तो ये होती है पॉजिटिव Funding rate, यानी कि यहां पर थोड़े बहुत लोगों ने लॉन्ग पोजीशन ओपन करके रखी है। तो यहां हम देख सकते हैं कि जब भी Funding rate नेगेटिव होती है तब वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हो रही है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, दुनिया के जितने भी बड़े-बड़े दिग्गज है जो crypto के एक्सपर्ट है उन सभी का ये मानना है कि जब भी हमें, Funding rate नेगेटिव में देखने को मिलती है वहां पर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें मिलती है, यानी कि जब लोग शॉर्ट लगाते हैं तो इससे मार्केट डाउन जाता है और वहां पर थोड़ा बहुत बाय किया जाता है और फिर से थोड़ी बहुत हमें वहां पर पंपिंग देखने को मिलती है। लाइक जो crypto क्वांट के सीईओ हैं उन्होंने भी ये कहा है कि Funding rate जब माइनस में जाती है तब वो एक बाइंग सिग्नल हमारे सामने होता है। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस पर आप जरूर से होमवर्क करें, इस पर जरूर से रिसर्च करें। ओके, तो I hope ये टिप आपको पसंद आई होगी कि जब भी Funding rate माइनस में होती है तब वो थोड़ा बहुत हमें बाइंग सिग्नल देती है। ओके, तो Funding rate का अपने ट्रेड के दौरान ध्यान रखना कि कितने लोगों ने अभी लॉन्ग एंड शॉर्ट ओपन करे हुए हैं। नेक्स्ट अपडेट के ऊपर बात करें तो वो है Shiba Inu से जुड़ी हुई, और ये अपडेट ऑलरेडी रात को मैंने आपके साथ शेयर कर दी थी और सबसे पहले जैसे ही मुझे ये अपडेट मिली मैंने टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर कर दी कि Shiba Inu की जो बर्निंग रेट है वो इस समय 657% इंक्रीज हुई है। छह सौ सत्तावन परसेंट का एक भारी भरकम हमें इंक्रीमेंट इसकी बर्निंग रेट में देखने को मिला है। अब Shiba Inu की जैसे ही इतनी बड़ी लेवल पे बर्निंग हमें देखने को मिलती है, यानी कि जब बर्निंग रेट इंक्रीज होती है प्राइस पे भी हमें थोड़ा बहुत मूवमेंट देखने को मिलता है, पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलता है। और जैसे ही ये बर्निंग रेट इंक्रीज हुई, यहां पर हम देख सकते हैं कि कल वैसे मार्केट थोड़ा डाउन था, फिर भी इसने लगभग छह से सात परसेंट का हमें एक थोड़ा बहुत पंप दिखाया। और यहां पर अगर आप देखोगे कि जिस तरीके से बिटकॉइन हमें एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन करता हुआ दिखा रहा है, उसी तरीके से Shiba Inu के चार्ट पर भी हमें एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन होता हुआ दिख रहा है। तो अब ये डिपेंड करेगा सीधा बिटकॉइन के ऊपर कि बिटकॉइन का सिमेट्रिकल ट्रायंगल ब्रेकआउट होगा या फिर ब्रेकडाउन, उसी के अकॉर्डिंग जो Shiba Inu का सिमेट्रिकल ट्रायंगल है वो भी हमें ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दिखाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी कि भैया Shiba Inu की जो बर्निंग रेट है वो इस समय काफी इंक्रीज हो रही है। नेक्स्ट अपडेट आ रही है इंडिया से कि इंडिया के जो लॉ मेकर्स है वो फॉरेन crypto करेंसी एक्सचेंजों के ऊपर टैक्स लगा सकते हैं, यानी कि जो लोग ग्लोबल crypto करेंसी एक्सचेंजों को यूज करते हैं Indian crypto एक्सचेंजों को छोड़कर, उनको टैक्स देना पड़ सकता है एक भारी भरकम। जीएसटी की बात करें तो यहां पर जो जीएसटी है, कुछ रिपोर्ट्स में मैंने देखा कि कुछ लोग बोल रहे हैं 25% के आसपास जीएसटी लग सकती है, कुछ लोगों का मानना है कि ये जीएसटी 18% के दायरे में आ सकती है, लेकिन अभी कुछ भी क्लियर नहीं है। लेकिन इन रिपोर्ट से हमें देखने को मिल रहा है और ये बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है। वैसे तो ये अपडेट हमें पहले भी देखने को मिली है कि भैया जो फॉरेन एक्सचेंजेस है उनके ऊपर सरकार बड़ा टैक्स लगा सकती है, मे बी 30% टीडीएस तक लगा सकती है फॉरेन crypto करेंसी एक्सचेंजों के ऊपर। लेकिन अब कुछ रिपोर्ट्स में हमें यह बताया गया है कि जो टैक्स लगने वाला है फॉरेन crypto करेंसी एक्सचेंजों के ऊपर या फिर जो जीएसटी लगेगा वो 18% या फिर 25% के आसपास लग सकता है। अब जो क्लियर अपडेट आएगी वो टेलीग्राम पर मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं टेरा लूना के बारे में। वैसे मैंने अपडेट आपके साथ मॉर्निंग में शेयर कर दी थी कि बैंक ऑफ फ्रांस के जो गवर्नर है उन्होंने भी crypto रेगुलेशन के ऊपर बात करी है कि भैया यूएसटी और लूना का जिस तरीके से कोलैप्स हमें देखने को मिला, crypto रेगुलेशन जल्द से जल्द आनी चाहिए। ग्लोबल crypto रेगुलेशन के ऊपर उन्होंने बात कही। साथ ही जो कोइनबेस है वो 27 मई के आसपास जो लूना है उसकी ट्रेडिंग बंद कर देगा, सस्पेंड कर देगा। लेकिन मुझे अब तक ये समझ में नहीं आ रहा है कि लूना की जिस तरीके से प्राइस हमें क्रैश होते हुए दिख रही है, कॉइन बेस अब तक इसको क्यों नहीं सस्पेंड कर रहा है, trading क्यों नहीं सस्पेंड कर रहा है? या तो देखो साफ सा मतलब है कि trading से इनको फीस अच्छी मिलती है, इनका प्रॉफिट ही होता है, तो ये अभी तक trading बंद नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये ध्यान रखना कि 27 तारीख से कॉइन बेस पर जो trading है वो सस्पेंड हो जाएगी। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट अपडेट भी निकल के आई थी कि टेराफॉर्म के जो लीगल टीम मेंबर्स है, यानी कि जो टेरा फाउंडेशन के लीगल टीम मेंबर्स है, वो अभी रिजाइन कर रहे हैं या फिर उन्होंने रिजाइन कर दिया है, क्विट कर दिया है इतने बड़े क्रैश के बाद में। और जहां तक ये अपडेट हमें समझ में आ रही है कि क्यों लीगल टीम अब रिजाइन कर रही है, या तो उनके पास ये इंफॉर्मेशन पहले ही पहुंच चुकी है कि भैया टीम का बंटा डाल हो चुका है और टेरा का प्रोजेक्ट का अब शायद आगे कुछ नहीं होने वाला है, इसलिए जो मैक्सिमम टीम मेंबर्स है, लीगल टीम मेंबर्स है, उन्होंने रिजाइन करना शुरू कर दिया है। लेकिन जो do Kwon है, जो टेरा के कर्ता धर्ता है, जो फाउंडर है, वो अभी भी मार्केट में टिके हुए हैं और कुछ ना कुछ प्लान लाने के बारे में विचार कर रहे हैं। उनके जो दो प्लान थे वो तो कम्युनिटी को पसंद नहीं आए, लेकिन अब जो तीसरा प्लान होगा वो देखते हैं कि किस तरीके से होगा। मे बी वो अपने तीसरे प्लान में बर्निंग को इंक्लूड कर सकते हैं, कुछ ना कुछ बर्निंग से रिलेटेड अपडेट दे सकते हैं, क्योंकि जो कल वोटिंग हुई थी, जो मैक्सिमम कम्युनिटी मेंबर्स थे, 90% लोगों ने ये वोट किया कि भैया आपका ये जो प्लान टू है वो सही नहीं है और आपको बर्निंग के ऊपर ध्यान रखना चाहिए। जिस, जिस तरीके से सीजे बाइनेंस ने कहा था कि बर्निंग से ही कुछ हो सकता है, तो बर्निंग के ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। अब देखते हैं कि प्लान थ्री में वो क्या इंक्लूड करते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात कि अभी भी मैं कुछ वीडियोस देख रहा हूं जो कि ये दावा कर रहे हैं कि भैया इस प्राइस से भी लूना की प्राइस टेन डॉलर हंड्रेड डॉलर तक की बात की जा रही है। मुझे तो ये तक समझ में नहीं आ रहा, इस कंडीशन में भी आप हंड्रेड डॉलर की प्रेडिक्शन कैसे कर सकते हो जब तक इसकी सप्लाई वापस से पहली जैसी नहीं होती है। हंड्रेड डॉलर तो छोड़ो, आप एक डॉलर के बारे में भी विचार मत करो, टाइम वेस्ट होगा इससे और कुछ नहीं होगा। साथ ही अगर आप कुछ भी पैसा डालना चाहते हो तो ये ध्यान रखना, सीधा गैम्बलिंग की तरह ये यहां से प्राइस और भी ज्यादा डंप कर सकती है, या फिर अगर थोड़ी बहुत पंप होगी तो थोड़ा बहुत पंपिंग हमें देखने को मिल सकती है, लेकिन एक सेंट टेन सेंट इसका भी कोई टारगेट अभी हमें बनता हुआ नहीं दिख रहा है। तो ध्यान रखना, उन वीडियो से थोड़ा दूर रहना जो कि आपको ये प्रेडिक्शन करके बता रहे हैं कि टेरा की प्राइस हंड्रेड डॉलर के आसपास हो सकती है। ठीक है, हंड्रेड डॉलर की अभी प्रेडिक्शन कहीं से भी नहीं बन रही है। हालांकि अगर कुछ ये बड़ा प्लान लाते हैं तब हम मान सकते हैं कि इसकी प्राइस एक से पांच डॉलर के बीच में पहुंच सकती है। ओके, सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।